हेलो गाइस, आज हम petty cash book के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि petty cash book का मीनिंग क्या है, petty cash book कितने टाइप की होती है और petty cash book का एक न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम petty cash book का मीनिंग देख लेते हैं कि petty cash book होती क्या है। मीनिंग में क्या है petty cash book के। In petty cash book, petty expenses of business like postage, stamps, carriage are recorded. These expenses are very small in nature and does not require recording in the proper cash book. ठीक है, मतलब क्या है petty cash book का? जो petty cash book है उसमें पेटी एक्सपेंसेस यानी कि छोटे छोटे एक्सपेंसेस रिकॉर्ड किए जाते हैं बिजनेस के, लाइक पोस्टेज होगी, स्टैम्प्स, कैरेज। ठीक है, मतलब बिजनेस की जो डे टू डे ट्रांजैक्शंस होती हैं डेली रूटीन में बहुत सारे छोटे छोटे खर्चे होते हैं। अगर हम इन छोटे छोटे सभी खर्चों को बिजनेस की जो मेन कैश बुक है उसमें रिकॉर्ड करेंगे फिर तो हमारी मेन कैश बुक बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगी। इसलिए हम क्या करते हैं कि मेन कैश बुक के अलावा हम अपने छोटे छोटे खर्चों के लिए, मतलब इन पेटी एक्सपेंसेस के लिए एक अलग से बुक बनाते हैं जिसको बोलते हैं petty cash book. ठीक है, petty cash book है जो वो टू टाइप की होती है। फर्स्ट है ordinary system of petty cash book और सेकंड है imprest system of petty cash. जो ऑर्डिनरी सिस्टम है पेटी कैश का वो बिल्कुल सिंपल होता है। उसमें क्या होता है कि जो हेड कैशियर है वो पेटी कैशियर को लमसम अमाउंट पे कर देता है, जैसे वन थाउजेंड रुपीज दे दिए या टू थाउजेंड रुपीज दे दिए। ठीक है, जब वो खत्म हो जाएंगे पैसे तो हेड कैशियर है जो पेटी कैशियर को और पैसे दे देगा। वो पैसे पंद्रह दिन में भी खत्म हो सकते हैं, चार महीने में भी खत्म हो सकते हैं, सिंपल। पर जो इम्प्रेस्ड सिस्टम है petty cash book का, इसमें जो अमाउंट है वो भी फिक्स होती है और जो टाइम पीरियड है वो भी फिक्स होता है। जैसे हम कहते हैं कि जो हेड कैशियर है उसने फर्स्ट जनवरी को, ठीक है, हेड कैशियर है जो उसने फर्स्ट जनवरी को वन थाउजेंड रुपीज दिए हैं पेटी कैशियर को। ठीक है, और टाइम क्या है, फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट जनवरी तक का। मतलब क्या है, जो पेटी कैशियर है वो एक जनवरी से लेके थर्टी फर्स्ट जनवरी तक की सारी ट्रांजैक्शंस अपनी petty cash book में रिकॉर्ड करेगा, वन थाउजेंड रुपीज में से खर्च करेगा, जितने पैसे खर्च हो गए ठीक है, और जितने बाकी बचे वो अपने बैलेंस में लिख लेगा। उसके बाद क्या है, फर्स्ट फेब को, फर्स्ट फेब को, ठीक है, मान लो हम कह देते हैं कि उसने वन थाउजेंड रुपीज मिले थे उसको, पांच सौ रुपए उसके खर्च हो गए, ठीक है, मतलब इकतीस जनवरी को उसके पास कितना बैलेंस बच गया, पांच सौ रुपए। तो क्या होगा, फर्स्ट फेब को पेटी कैशियर है जो उसको पांच सौ रुपए और दे देगा, मतलब उसके पास दोबारा कितने पैसे हो जाएंगे, one thousand rupees. Imprest system में क्या है कि हम एक फिक्स्ड अमाउंट मेंटेन करके रखते हैं एक फिक्स्ड पीरियड के लिए, जैसे वन मंथ हो गया। क्लियर है। अब हम इसका एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं। ये मैंने petty cash book का परफॉर्मा ड्रॉ किया है। ठीक है, परफॉर्मे में क्या आता है, सबसे पहले हम लिखते हैं इधर अमाउंट रिसीव्ड, जितनी भी हमें अमाउंट रिसीव होएगी, ठीक है। यहाँ हमारा आ जाएगा डेट, यहाँ आ जाएगा वाउचर नंबर। वाउचर नंबर मतलब बिल नंबर कि कौन से बिल के थ्रू हमने कितनी पेमेंट की है। यहाँ हमारा आ जाएगा पर्टिकुलर्स, यहाँ आ जाएगी हमारी अमाउंट पेड, टोटल अमाउंट हमने कितनी पे की है। और ये जो मैंने कॉलम बनाए हैं, ठीक है, वो डिफरेंट डिफरेंट पेटी एक्सपेंसेस के लिए हैं। मैं आपको बताती हूँ कैसे करेंगे हम। देखो जैसे ये हमारा सम है, उसमें क्या है, prepare a petty cash book on the imprest system from the following, ठीक है। हमें कुछ ट्रांजैक्शंस दी हुई हैं। देखिए ये ट्रांजैक्शंस बहुत छोटी छोटी हैं, five, twenty five, sixty, forty rupees की, ठीक है। 2019 जनवरी फर्स्ट रिक्वायर्ड रुपीज, सॉरी received rupees one thousand for petty cash, मतलब हमें वन थाउजेंड रुपीज petty cash के लिए मिले हैं जनवरी फर्स्ट को। तो हम क्या करेंगे, डेट जनवरी फर्स्ट, ठीक है, एंट्री रिकॉर्ड कर लेंगे टू कैश अकाउंट, मतलब हमें कैश मिला है, कितना कैश मिला है वो हम अमाउंट रिसीव्ड कॉलम है जो उसमें लिखेंगे वन थाउजेंड रुपीज। क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारी जनवरी टू की ट्रांजैक्शन। जनवरी टू को क्या है, पेड बस फेयर फाइव रुपीज, ठीक है। अब क्या है, हम देख लेते हैं कि इसमें जितने भी ट्रांजैक्शंस हैं, जैसे कुछ ट्रांजैक्शंस रिपीट होती हैं, जैसे बस फेयर हो गया, ठीक है, फिर कार्टेज है, फिर पोस्टेज एंड टेलीग्राम, फिर आ गया wages for casual labourers, stationery, tonga charges. जैसे पहले बस फेयर था फिर टोंगा चार्जेस, मतलब ये दोनों कन्वेयंस के अंडर आ जाएँगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ऐसे ही सबकी एक अलग अलग हेडिंग लिख लेते हैं। जैसे फर्स्ट हम लिख लेते हैं कन्वेयंस, जो कन्वेयंस के अंडर आ जाएँगे, ठीक है। फिर कार्टेज था तो हम लिख लेते हैं कैरेज एंड कार्टेज, जितने भी कैरेज एंड कार्टेज के रिलेटेड खर्चे होंगे वो इसमें आ जाएँगे, ठीक है। एक प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी लिख लेते हैं, जो भी प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी से रिलेटेड होंगे वो इसमें आ जाएँगे, ठीक है। एक वेजेस लिख लेते हैं, जो भी वेजेस वगैरह होंगे इसमें आ जाएँगी, ठीक है। एक हम लिख लेते हैं पोस्टेज एंड टेलीग्राम, जो भी पोस्टेज एंड टेलीग्राम से रिलेटेड खर्चे होंगे वो इसमें आ जाएँगे। और बाद में देख लेते हैं सम में जो भी आएगा, ठीक है। जनवरी टू की ट्रांजैक्शन देखते हैं, पेड बस फेयर फाइव रुपीज, ठीक है। जनवरी टू को पे किए हैं हमने तो लिखेंगे जनवरी टू बाय, ठीक है। जो हमारी रिसिप्ट की ट्रांजैक्शन होंगी वो हमारी डेबिट साइड आती है, डेबिट साइड क्या आती है टू। जो हमारी पेमेंट की ट्रांजैक्शन आती हैं वो हमारी होती है क्रेडिट साइड, वो क्रेडिट साइड आएँगे तो हम क्या लिखेंगे बाय, ठीक है, बाय कन्वेयंस बस फिर पे किया है, मतलब कन्वेयंस कितना है हमारा फाइव रुपीज। एक तो ये टोटल अमाउंट पेड है जो उस कॉलम में आ जाएगा और एक ये कन्वेयंस के अंडर आ जाएगा हमारा फाइव रुपीज। क्लियर है? ये हमारी डेबिट साइड है तो यहाँ पे डी आर लिख लेते हैं, ये हमारी क्रेडिट साइड है तो यहाँ पे हम सी आर लिख लेते हैं। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देख लेते हैं जनवरी सेकंड की, पेड कार्टेज ट्वेंटी फाइव रुपीज, यानी कि कार्टेज पे किया है जनवरी टू को तो वो कैरेज एंड कार्टेज के अंडर आ जाएगा। जनवरी टू बाय कार्टेज ट्वेंटी फाइव टोटल कॉलम में भी आ जाएगा और एक आ जाएगा carriage and cartage, carriage and cartage के अंडर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव रुपीज। ठीक है, उसके बाद है हमारी ट्रांजैक्शन जनवरी टू की, paid for postage and telegram sixty rupees, sixty rupees हमने पे किए हैं पोस्टेज एंड टेलीग्राम के लिए, तो वो पोस्टेज एंड टेलीग्राम कॉलम में आ जाएंगे हमारे। ठीक है, जनवरी two by postage and telegram sixty rupees पे किया है, एक तो टोटल कॉलम में आ जाएंगे हमारे सिक्सटी रुपीज, ठीक है, और एक आ जाएंगे हमारे पोस्टेज एंड टेलीग्राम में सिक्सटी रुपीज यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम जनवरी थर्ड की एंट्री है, paid wages for casual labourers forty. Casual labourers हैं जो हमने उनको वेजेस पे किया है फोर्टी रुपीज। ठीक है, तो हम एंट्री डाल देंगे वेजेस के अंडर जनवरी थ्री बाय वेजेस, वेजेस पे किए हैं हमने फोर्टी रुपीज की, तो ये आ जाएगा अब वेजेस कॉलम के अंडर फोर्टी रुपीज। उसके बाद देख लेते हैं हमारी क्या एंट्री है, जनवरी four paid for stationery twenty rupees, stationery के लिए पे किए हमने ट्वेंटी रुपीज, तो यहाँ पे लिखेंगे जनवरी फोर बाय स्टेशनरी ट्वेंटी रुपीज, और यहाँ आ जाएगा ये प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी हेड के अंडर, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी हेड के अंडर आ जाएगा ट्वेंटी रुपीज। उसके बाद है जनवरी फोर्थ को paid for tonga charges fifty, tonga charges है वो कन्वेयंस में आ जाएगा फिफ्टी रुपीज जनवरी फोर्थ को। ठीक है, तो हम लिखेंगे जनवरी फोर्थ सॉरी बाय कन्वेयंस कितने फिफ्टी रुपीज है। ठीक है, कन्वेयंस हेड के अंडर आ जाएंगे हमारे फिफ्टी रुपीज।
उसके बाद देख लेते हैं हमारी जनवरी फिफ्थ को एंट्री है, paid for repair repair to chair one fifty, यानी कि हमने चेयर की रिपेयर करवाई है वन फिफ्टी रुपीज में, ठीक है। जैसे जो ऐसे एक्सपेंसेस हैं जो बार बार इनकर होते हैं उनके लिए तो हम एक अलग से हेडिंग बना लेते हैं, पर कुछ एक्सपेंसेस ऐसे होते हैं जो महीने में या दो महीने में एक आध बार होते हैं, ठीक है। जैसे किसी के लिए चाय मंगवा ली या चेयर की रिपेयर करवाई है, चेयर रोज थोड़ी टूटती रहती है, तो हम ऐसे एक्सपेंसेस को क्या करते हैं, एक अलग से हेड बना लेते हैं, सन्ड्री एक्सपेंसेस। मतलब जो ऐसे एक्सपेंसेस होंगे जो बार बार इनकर्ड नहीं होते वो हम क्या करेंगे, सन्ड्री एक्सपेंसेस में डाल देंगे, ठीक है। हमारी क्या ट्रांजैक्शन थी जनवरी फिफ्थ को है कि हमने रिपेयर करवाई है चेयर की, तो हम लिखेंगे बाय रिपेयर्स वन फिफ्टी, ठीक है, वो हम लिख देंगे सन्ड्री एक्सपेंसेस में, सन्ड्री एक्सपेंसेस में लिख देंगे हम वन फिफ्टी की। क्लियर है। उसके बाद जनवरी फिफ्थ की है बस फेयर टेन रुपीज, जो बस फेयर है टेन रुपीज ये कन्वेंस में आ जाएगा, तो कन्वेंस में लिख देंगे जनवरी fifth by conveyance ten rupees. उसके बाद है हमारी जनवरी फिफ्थ की ट्रांजैक्शन है कार्टेज फोर्टी रुपीज, तो ये कैरेज एंड कार्टेज में आ जाएगी जनवरी fifth by cartage, cartage है हमारा फोर्टी रुपीज का, ठीक है। तो ये आ जाएगी हमारे कैरेज एंड कार्टेज कॉलम के अंडर फोर्टी रुपीज। उसके बाद ट्रांजैक्शन देख लेते हैं, जनवरी सिक्स की ट्रांजैक्शन है postage and telegram seventy rupees, तो ये पोस्टेज एंड टेलीग्राम के अंडर आ जाएगा जनवरी सिक्स को, जनवरी six by postage and telegram, ठीक है, ये है सेवेंटी रुपीज की ट्रांजैक्शन। तो जो पोस्टेज एंड टेलीग्राम कॉलम है, जो पोस्टेज एंड टेलीग्राम उसमें आ जाएगी सेवेंटी रुपीज की। उसके बाद जनवरी सिक्स्थ को दी हुई है tonga charges thirty, tonga charges thirty rupees, ये कन्वेंस में आ जाएंगे हमारे जनवरी six by conveyance thirty rupees, जो हमारा कन्वेंस कॉलम है उसमें आ जाएंगे थर्टी।
उसके बाद जनवरी सिक्स की एंट्री है कार्टेज थर्टी रुपीज, ये फिर दोबारा कार्टेज की एंट्री है जनवरी सिक्स को, हम इसको कार्टेज के अंडर लिख देंगे बाय कार्टेज थर्टी रुपीज, ये कैरेज एंड कार्टेज में आ जाएगी थर्टी। उसके बाद जनवरी सेवन्थ की एंट्री है स्टेशनरी ट्वेंटी रुपीज, यानी कि हमने स्टेशनरी के लिए पे किए हैं ट्वेंटी रुपीज, तो जनवरी सेवन्थ की एंट्री आ जाएगी हमारी बाय स्टेशनरी ट्वेंटी रुपीज, और ये इधर आ जाएगी प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी हेड के under, printing and stationery head ये रहा इधर ट्वेंटी रुपीज। उसके बाद लास्ट एंट्री है हमारी रिफ्रेशमेंट टू कस्टमर्स फिफ्टी, जनवरी सेवन्थ को रिफ्रेशमेंट टू कस्टमर्स हम लिख देंगे सन्ड्री एक्सपेंसेस में, ठीक है। जनवरी seventh by sundry expenses, refreshment to customer था हमारा फिफ्टी रुपीज का, ठीक है। ये हम लास्ट कॉलम हमने जो बनाया था सन्ड्री एक्सपेंसेस का उसमें लिख देंगे फिफ्टी रुपीज। अब हम अपनी सारी ट्रांजैक्शंस पास कर चुके हैं, अब हम इसकी बैलेंसिंग करेंगे। बैलेंसिंग करने के लिए हम क्या करेंगे, जितने भी हमने टोटल अमाउंट पेड है हमारी, ठीक है, इस कॉलम का हम टोटल करेंगे। जो अमाउंट पेड इस कॉलम का टोटल है हमारा सिक्स हंड्रेड, इस कॉलम का टोटल है हमारा सिक्स हंड्रेड, ठीक है। सभी कॉलम्स का टोटल कर देंगे। जो कन्वेयंस है उसका टोटल हो गया हमारा फोर्टी प्लस फिफ्टी, इसका आ गया हमारा नाइन्टी फाइव, ठीक है। और देन इस कॉलम का टोटल करेंगे, इसका टोटल कितना आ गया हमारा नाइन्टी फाइव। उसके बाद प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का टोटल कर लेंगे, ये आ गया हमारा फोर्टी। उसके बाद हम वेजेस कॉलम का टोटल कर लेंगे, वेजेस हमारी फोर्टी की हैं। उसके बाद पोस्ट एंड टेलीग्राम का ये हो गया हमारा वन थर्टी। उसके बाद हम सन्ड्री एक्सपेंसेस का टोटल करेंगे, सन्ड्री एक्सपेंसेस हमारे टोटल टू हंड्रेड के, मतलब टोटल एक्सपेंसेस जो हमने टोटल अमाउंट पे किया है वो है हमारी सिक्स हंड्रेड। अमाउंट रिसीव हमें कितनी हुई थी वन थाउजेंड की, तो इट मीन्स हम अगर हम बैलेंसिंग करते हैं, ठीक है, तो टोटल बैलेंस हमारे पास कितना आ जाएगा, by balance carry down four hundred, balance carry down हमारे पास फोर हंड्रेड है, टोटल था हमारा वन थाउज़ेंड ठीक है? तो अब क्या है? ये थर्टी फ़र्स्ट जनवरी को है बाय बैलेंस कैरी डाउन अब हम क्या करेंगे? फ़र्स्ट फेब को टू बैलेंस ब्रोड डाउन कर लेंगे इधर फोर हंड्रेड का। आई होप आप सबको पता चल गया होगा कि petty cash book कैसे बनाते हैं। ठीक है? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम सब्सिडरी बुक्स के बारे में बात करेंगे, अदर सब्सिडरी बुक्स के बारे में पढ़ेंगे, इसकी अदर सब्सिडरी बुक्स हैं जो वो क्या होती हैं। Thank you.